Hello everyone, this is Arpit with a brand new video on my channel guys. और आज की इस वीडियो में आपके साथ कुछ ऐसी ड्रिल शेयर करने वाला हूं जिससे आपका गेम प्ले तो इंप्रूव हो गई, वो तो बहुत नॉर्मल सी बात है क्योंकि ड्रिल्स प्रैक्टिस वगैरह से होता है, बट आपका गेम प्ले स्पीड अप भी हो जाएगा, आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है डेफिनेटली, उसकी मैं गारंटी ले सकता हूँ। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ में सक्सेसफुल होना है या फिर प्रैक्टिस करनी है तो उसको डेली करना जरूरी है, चाहे आप उसे डेली आधा घंटा दो पर डेली दो। डेली का मतलब डेली, तो ऐसा नहीं है कि आज तुम दो घंटे ट्रेनिंग कर लिए, एक घंटा ट्रेनिंग कर लिए, कल नहीं करे, परसों नहीं करे, नहीं भाई, तुम आधा घंटा दो भाई, पर डेली दो। उसे डेली करोगे तो मसल मेमोरी ऐसे फीड हो जाएगी ना, वो चीज़ अपने आप गेम प्ले में निकल के आएगी। तो ट्रेनिंग मैं तुम्हें बताता हूँ तीन पार्ट में डिवाइड होने वाली है। सबसे पहले होगी बेसिक, फिर हमारी होगी एडवांस और फिर होगी प्रो ड्रिल्स, ठीक है। तो सबसे पहले बेसिक ड्रिल्स में क्या करना है, जैसे ही आप गेम में आओगे, इसके बाद थोड़ी सी कम कर देता हूँ, जैसे गेम में आओगे सिंपली आपको ये बॉट्स वगैरह दिखेंगे, इनके चक्कर काटने हैं, जितने ज़्यादा चक्कर काट सकते हो उतने काटो। इससे क्या होगा, आपका जॉयस्टिक पे हाथ बैठ जाएगा, आपकी मूवमेंट थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी। ये सब करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, आपको सामने तीन टारगेट दिखने हैं, अपनी गन निकालनी है, उसमें आप कुछ भी लगाओ अटैचमेंट वगैरह, कोई भी स्कोप लगाओ, थ्री एक्स रेड डॉट या फिर फोर एक्स, कोई भी लगाओ। ये बहुत ही बेसिक ड्रिल है, तुम्हें अपनी रिकॉइल की प्रैक्टिस करनी है और ज़्यादा उसमें तुम्हें कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी फोर एक्स भी ले लेता हूँ क्योंकि देखो आजकल फोर एक्स का मेटा चल रहा है, फोर एक्स से ट्रेनिंग करोगे तो भाई बहुत ही मजा आएगा और फोर एक्स स्प्रेज देने में बहुत मजा आता है, ठीक है। तो फोर एक्स की प्रैक्टिस करो, थ्री एक्स की प्रैक्टिस करो, रेड डॉट की करो, जस्ट रिकॉइल कंट्रोल करो, अपने रिकॉइल पैटर्न को समझो। डेली डेली आओ, डेली ये दो बेसिक ड्रिल्स आपको करनी करनी है। अब चलते हैं एडवांस ड्रिल की तरफ। एडवांस ड्रिल में आप देख सकते हो आपको सिंपली जो सामने आपको बॉट्स दिखाई दे रहे हैं उन पर एम ट्रांसफर करना है, जो कि बहुत ही सिंपल आपको यहाँ पे देखने में लग रहा होगा क्योंकि मैं काफी प्रैक्टिस कर रहा हूँ इसलिए मुझसे थोड़ा सा ईजी हो रहा है, थोड़ा चोक कम हो रहा है। बट आप बिलीव नहीं करोगे, मेरे से इतना ज्यादा चोक हो रहा था ना, ये बहुत ज्यादा लेफ्ट राइट हो रहा था, बहुत ज्यादा। तो एम ट्रांसफर की प्रैक्टिस करो, ये थोड़ी एडवांस ड्रिल है, इससे आपका एम ट्रांसफर अच्छा होगा और बिलीव मी एम ट्रांसफर आपको बहुत जगहों पर काम आने वाला है, तो इसकी प्रैक्टिस करो। उसके बाद सिंपली आप ये वाली जगह पर आकर कार स्प्रेज की प्रैक्टिस कर सकते हो। अब बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार ये करने से क्या कार स्प्रे हमारा अच्छा हो जाएगा। मैं आपको कार स्प्रे के लिए भी एक एडवांस प्रो ड्रिल बताने वाला हूँ जिससे आपका कार स्प्रे डेफिनेटली अच्छा हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा, इसकी मैं गारंटी ले रहा हूँ। बट हाँ, एक चीज पता है ना आपको, डेली करना है। अब सिंपली आप कार स्प्रे करने के लिए देखते हो कि भाई बहुत सारे लोग अलग अलग लाइन चूज कर रहे हैं और अलग अलग लाइन पे स्प्रे दे रहे हैं और उनको लग रहा है कि उनका कार स्प्रे बेटर हो रहा है। पर मैं आपको एक प्यारी सी ड्रिल बताता हूँ जो कि जिससे आपका कार स्प्रे डेफिनेटली बेटर होने वाला है। सिंपली यहाँ पर आ जाओ, ट्रेनिंग पे क्लिक करो, स्टैंडर्ड ट्रेनिंग, डिफिकल्टी वन, कस्टमाइजेशन और टारगेट आपको चूज करने हैं बीस, चालीस, साठ और नाइन्टी मीटर की, ठीक है। बाकी के सारे टारगेट डिसलेक्ट कर लेना और मूवमेंट स्पीड को फुल कर देना, इफेक्टिव पार्ट को हेड पर कर देना और हेलमेट लेवल आर्मर लेवल को लेवल थ्री पर कर देना एंड सेव करके स्टार्ट कर देना। अब बेसिकली इसकी मूवमेंट स्पीड इतनी ज्यादा होती है ना, जब आप इस पर प्रैक्टिस करोगे तो आपको बहुत ही एकदम से लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट लेकर जाना पड़ेगा। और आपको आप नोटिस करोगे कि यार लेफ्ट राइट ही नहीं करना है हमें, हमें एक्चुअली हेड लेवल पर भी रखना है और ट्रेसिंग में भी हमारी हेल्प हो रही है। मतलब इस ड्रिल से क्या क्या आपको देखो हेल्प होगी, मैं आपको बता देता हूँ। एक तो सिंपली ट्रेसिंग, आप लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट एकदम स्मूथ ले जा पाओगे डेली प्रैक्टिस करने के बाद। मैं आप देखोगे कि मैं अभी खुद भी स्मूथ नहीं लेके जा पा रहा हूँ, कभी हल्का सा आगे हो रहा है, कभी हल्का सा पीछे हो रहा है, कभी हल्का सा आगे हो रहा है, मुझे ट्रैक करने में दिक्कत आ रही है, ट्रेस करने में दिक्कत आ रही है। बट तुम लोग अगर इसे डेली करोगे तो तुम लोग देखोगे एकदम भाई एक एक बार में तीन गोलियां तुम्हारी कनेक्ट हो रही है।
ये देखो कितनी जल्दी कनेक्ट हो गई, दो लेफ्ट जाते हुए एक राइट जाते हुए। पर अब देखो कितना ज्यादा लेफ्ट राइट हो रहा है। तो ये जर्क इसलिए आ रहा है क्योंकि मैं इसकी डेली प्रैक्टिस नहीं करता हूँ, बट अब से मैं डेफिनेटली इसकी डेली प्रैक्टिस करने वाला हूँ और तुम लोग नोटिस करोगे कि कितना बड़ा चेंजेस तुम्हारे कार स्प्रे में आ जाएगा। ये देखो भाई कितना एकदम एक्यूरेट मुझे ट्रेस करना पड़ रहा है, और साथ ही साथ तुम्हें रिकॉइल भी कंट्रोल करना है, तो तुम्हारी स्प्रेज भी अच्छे हो जाएंगे, एम ट्रांसफर भी अच्छा हो जाएगा, ग्रिप भी अच्छी हो जाएगी, रिकॉइल कंट्रोल भी अच्छा हो जाएगा, कार स्प्रे ट्रेसिंग सब एक ही ड्रिल में भाई बहुत कुछ हो जाएगा। बट डेली ही प्रैक्टिस करनी है, ध्यान रखना, मिस मत करना भाई इसे कभी भी। अब बात कर लेते हैं प्रो ड्रिल्स की। भाई ये थोड़ी एडवांस से ऊपर आती है, सिंपली आपको कस्टमाइज करना है यहाँ पे और 20 मीटर का टारगेट चूज करके मूवमेंट स्पीड को बिल्कुल हाफ कर देना, ठीक है। Helmet level, armour level 3, effective part head, और सेव करके स्टार्ट करना, क्योंकि हो सकता है आपको इसकी बार बार प्रैक्टिस करनी पड़े, तो बार बार सेट करने में यार बोर हो जाओगे, तो इसे सेव कर देना। अब करना क्या बेसिकली, यहाँ पे देखो तुम्हें अपना क्रॉसहेयर बिल्कुल चिपका के ऐसे फायर नहीं करना है, कभी लेफ्ट लेकर जाओ कभी नीचे रखो और एकदम से टारगेट पर शिफ्ट करो। ये देखो मैं, आप देखोगे एम ट्रांसफर कर रहा हूँ, बट यहाँ पे एडीएस से हम लोग एम ट्रांसफर नहीं कर रहे, हम लोग क्रॉसहेयर से एम ट्रांसफर कर रहे हैं। मेरा क्रॉसहेयर नीचे है, मैं एकदम से उसको ऊपर ले जाके टारगेट के हेड पे मारने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये तो बहुत ही बेसिक लेवल है, बट उसके बाद आपको एडवांस करने के लिए क्या करना है, देखो इस तरह से मूव करना है लेफ्ट राइट, ये देखो ऐसे लेफ्ट राइट मूव करना है और एकदम से टारगेट के हेड पर जाकर शिफ्ट करना है। भाई जैसे ही टारगेट के हेड पर जाकर शिफ्ट करोगे, अगर एक बार में हेड लग रहा है तो बहुत अच्छी बात है, बट नोटिस करो भाई मुझसे खुद से नहीं लग रहा है, कभी कभी लग भी रहा है, कभी कभी हेड नहीं लग रहा है, ठीक है। तो लेफ्ट राइट क्रॉसहेयर को घुमाते रहो घुमाते रहो, मस्ती मजाक करते रहो, एकदम से टारगेट पे जाके खोल दो, समझ गए? डरे तो नहीं ना, मैं डरा देता हूँ कभी भी, दोबारा बता दूँ, ऐसे लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते रहो, एकदम से टारगेट के ऊपर जाकर क्रॉसहेयर खोलो, क्रॉसहेयर खोलो नहीं शिफ्ट करो, और शिफ्ट करते भाई गोलियां मारना चालू कर दो। ये देखो क्या प्यारा हेड लगेगा। इससे पता है क्या होगा, तुम्हारा एम कहीं पर भी हो, अगर तुम्हें कोई बंदा सडनली तुम्हें डराने की कोशिश करेगा, तुम सीधा उसके हेड पर जाकर एम कर लोगे और उसका खोपड़ा खोल दोगे, वो बोलेगा भाई क्या रिफ्लेक्स है भाई क्लोज रेंज में तुम्हारे। तो स्प्रेज की भी प्रैक्टिस हो रही है साथ साथ, इससे हमारी क्लोज रेंज की भी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब बेसिक मूवमेंट ड्रिल के ऊपर आ जाते हैं। ये बेसिकली प्रो ड्रिल है, तुम्हें कुछ भी नहीं करना है, सिंपली यहाँ पे आना है, ट्रेनिंग पे क्लिक करना है, कस्टमाइज पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे 20 मीटर का टारगेट चूज करके बाकी सब वैसे ही रहने देना जैसा तुम अभी एम शिफ्टिंग में कर रहे थे, और तुम्हें यहाँ पे क्राउच कर लेना है। क्राउच करके खड़े होना है बार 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 बार, जितना स्पीड में तुम उस टारगेट को हिट कर सकते हो ना खड़े होकर, और कोशिश करना कि भाई ज्यादा देर तक तुम स्प्रे ना करो, तुम फटाफट से खड़े होकर तुरंत बैठो भाई, बैठने पर फोकस करो, चाहे उसे गोलियां लगे या ना लगे, जरूरी नहीं है कि तुम हर बार में उसको एक हेड कनेक्ट करके ही बैठो। नहीं हो रहा हेड कनेक्ट कोई बात नहीं, बैठने पे फोकस करो, क्योंकि हमें हमारी स्पीड बढ़ानी है, स्पीड के साथ साथ एम बढ़ाना है। अब देखो मैं यहाँ पे थोड़ी सी प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जैसे मेरा हाथ बैठ रहा है ना भाई, अभी स्पीड अच्छी हो रही है, देखो खड़ा हुआ मारा बैठा, खड़ा हुआ मारा बैठा, खड़ा हुआ मारा बैठा, चाहे एम लग रहा है नहीं लग रहा है डजेंट मैटर, एम धीरे धीरे लगने लग जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगी, बट हमारी मूवमेंट की स्पीड हमें बहुत ही फास्ट रखनी है। तो मैं देखा होगा भाई बहुत सारे मोन्टाज क्रिएटर्स ऐसा करते हैं, ठीक है, और इसी वजह से, ऐसी ड्रिल्स की वजह से वो लोग हेड कनेक्ट कर पाते हैं। ये देखो अब मेरी स्पीड कितनी फास्ट हो गई, ये मैंने मारा बैठा, ये हक दिया, ये मारा फिर बैठा, वो टारगेट गिरा दिया, ठीक है। अब थोड़ी सी एडवांस ड्रिल के ऊपर चलते हैं, और एडवांस की भी एडवांस मतलब प्रो ड्रिल, इसे वापस इनेबल मतलब स्टैंडर्ड ट्रेनिंग को स्टार्ट कर देना। सिंपली तुम्हें नीचे बैठे रहना है, क्राउच करे रखना है और लेफ्ट और राइट पीक करके हेड पर मारने की कोशिश करनी है। अभी देखो वही सीन स्टार्टिंग में थोड़ा सा चोक होगा, बट जैसे जैसे मेरा हाथ बैठेगा ना, तुम लोग यहाँ पे नोटिस करोगे भाई हर पीक में हेड लग रहे हैं बंदे को। देखो दो टारगेट गिर गए, ये राइट में पीक किया, हेड मारा, फिर से हेड मारा, टारगेट गिराया, अभी लेफ्ट में पीक किया, हेड मारा, फिर टारगेट पे लगी, फिर गिराया। अब भाई क्विकली क्विकली हो रहा है। पर इसे और भी ज्यादा एडवांस बनाने के लिए तुम क्या कर सकते हो, मैं तुम्हें यहाँ पे दिखाता हूँ। सिंपली तुम्हें क्या करना है, तुम्हें यहाँ खड़े रहना है, क्राउच करके पीक करना है, फिर से दोबारा खड़े हो जाना है, फिर क्राउच करके पीक करो, फिर से दोबारा खड़े हो जाओ, फिर क्राउच करके पीक करो। इससे तुम्हारी क्राउच एंड पीक की प्रैक्टिस भी बहुत ज्यादा हो जाएगी। पहले तुम नॉर्मली पीक कर रहे थे, बट अभी हम क्राउच करके पीक कर रहे हैं। चलो इसे थर्ड लेवल का एडवांस बना के दिखाता हूँ तुम्हें। वो अगर तुमने प्रैक्टिस कर लिया ना, तुम्हारी मूवमेंट स्पीड, मतलब बंदा सामने से जिगल देता हुआ आ रहा है ना भाई, तुम्हें घंटा एक गोली नहीं मार पाएगा अगर तुम इतनी स्पीड से उसको मारने लग गए इन गेम। पर एक चीज दोबारा बता दूं, डेली प्रैक्टिस करनी है। डेली का मतलब डेली। चलो अब बिल्कुल एक नेक्स्ट लेवल एडवांस ड्रिल की तरफ चलते हैं। ट्रेनिंग को कस्टमाइज करके स्टार्ट कर देना, ऑलरेडी सेव है हमारी। अब तुम्हें क्या करना है, बैठ जाना है, फिर खड़े होके मारना है, फिर वापस बैठ के क्राउच करके मारना है, फिर खड़े होके मारना है। ये देखो इस तरह से। अभी तो मैंने अपना एडीएस हटाया भी नहीं, पर तुम्हें एडीएस हटाना है हर बार। हटाया, फिर मारा क्राउच करके, फिर खोला, फिर हटाया, फिर बैठ के खड़े होके मारा, पीक करके मारा। हर बार एडीएस खोल के बंद करना है, ठीक है। खड़े होके मारा, पीक करके मारा, खड़े होके मारा, पीक करके मारा। इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज करनी पड़ेगी भाई। मेरी तो इतनी ज़्यादा स्लो है ना, मैं तुम्हें बता नहीं सकता। बट तुम में से भी हो सकता है कुछ लोगों को मेरी ये स्पीड बहुत फास्ट लगे, पर मैं दिल से बता रहा हूँ भाई, तुम लोग अगर नेक्स्ट लेवल प्लेयर्स को देखोगे ना आजकल कॉम्पी में क्या क्या लोग मार रहे भाई, ये स्पीड उनके सामने कुछ भी नहीं है। बट तुम देखना अभी डेली प्रैक्टिस करेगा तुम्हारा भाई, और फिर उसके बाद आहा हा, ये देखो जैसे मैंने स्पीड बढ़ाने की कोशिश करी, मैंने पूरा चोक कर दिया। कोई फालतू का कमेंट नहीं करेगा, ठीक है। मैं भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तुम भी प्रैक्टिस करो। बट ये जो सारी की सारी ड्रिल्स है इनकी डेली प्रैक्टिस करो भाई, और तुम उसके बाद रिजल्ट्स देखना, ठीक है। मैंने तुम्हें बेसिक लेवल बता दिया, सिंपल अपना मूवमेंट करो और स्प्रेज की प्रैक्टिस करो। एडवांस लेवल बता दिया, कार स्प्रेज की प्रैक्टिस करो और एम ट्रांसफर की प्रैक्टिस करो, और प्रो ड्रिल से बता दी किस तरह से तुम्हें मूवमेंट की स्पीड बढ़ानी है। तो ये सारी चीज़ों की प्रैक्टिस करो डेली, और मेरे हिसाब से आधा घंटा भी नहीं लगेगा, पंद्रह बीस मिनट में पूरी की पूरी हो जाएगी। बट डेली करोगे, डेली का मतलब ये नहीं है कि तुम सुबह उठ के कर रहे हो और सारा दिन नहीं करी। जब भी तुम क्लासिक खेलने जाओ, जैसे तुमने सुबह दस बजे गेम खेलना शुरू किया तो दस बजे से पहले ये एक आधा घंटा की प्रैक्टिस, ठीक है। और फिर शाम को तुमने पाँच बजे प्रैक्टिस गेम खेलना चालू किया, अपने तीन घंटे दिए, उससे पहले आधा घंटा प्रैक्टिस। मतलब अगर डेली गेम भी दो बार खेल रहे हो तो दो, दो बार प्रैक्टिस भी करनी है, ठीक है। और आधा घंटा ज़्यादा लग रहा है तो दस मिनट कर लो, पंद्रह मिनट कर लो, कोई बात नहीं। अभी आधा घंटा प्रैक्टिस करोगे दो बार तो भाई एक घंटा तुम्हारा वैसे ही चला जाएगा, बचे पाँच घंटे, पाँच घंटे गेम क्या घंटा खेलोगे तुम। चलो मेरा गला सूख गया बोलते बोलते, मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में। टिल then बताना वीडियो कैसी लगी। Bye bye, take care and I am signing off.